आखिर वही हुआ जिसका अंदेशा था। दो धुर विरोधी दिग्गजों की पुरानी अदावत चौड़े आ गई है। कोटा के गुंजल भाजपा की जिल्लत का मुंह तोड़ जवाब देने कांग्रेस में शामिल हुए थे, लेकिन ये शायद उनके धुर विरोधी शांति धारीवाल को पसंद नहीं आया। कोटा से कांग्रेस प्रत्याशी प्रहलाद गुंजल की चुनावी सभा में शामिल हुए शांति धारीवाल ने गुंजल को मंच पर खरी खरी सुनाई है और इस घटना के बाद कोटा में बड़ा खेला होने के चांसेस लग रहे हैं। कोटा लोकसभा सीट पर प्रहलाद गुंजल और धारीवाल के बीच झगड़े ने सियासी हलचल अब तेज कर दी है। कांग्रेस के मंच पर गुंजल और धारीवाल के बीच हुई नोकझोंक के बाद एक बार फिर से ओम शांति की जोड़ी की सियासी चर्चाएं हैं। दरअसल प्रहलाद गुंजल टिकट नहीं दिए जाने से खफा होकर कांग्रेस में शामिल हुए थे और कांग्रेस ने उन्हें अपना प्रत्याशी बनाया था। कांग्रेस के पास ओम बिरला के सामने कोई मजबूत कैंडिडेट नहीं था। ऐसे में गुंजल का कांग्रेस में शामिल होना पार्टी के लिए बड़ा दाव साबित हो रहा था। सब कुछ ठीक-ठाक चल रहा था कि गुंजल की चुनावी सभा में धारीवाल ने खेल बिगाड़ दिया। गुंजल को धारीवाल ने मंच पर सेक्युलर बनने की नसीहत दे डाली। दरअसल शांति धारीवाल ने प्रहलाद गुंजल को कहा कि प्रहलाद जी, अब तक आप सांप्रदायिक ताकतों के साथ थे, अब आपको सेक्युलर बनना पड़ेगा। पहले बीजेपी में थे लेकिन अब कांग्रेस में आ चुके हैं, तो कांग्रेस की विचारधारा को भी अपनाना पड़ेगा। इस पर प्रहलाद गुंजल ने टोकते हुए कहा कि आप जैसे सीनियर नेता को ऐसी बात नहीं कहनी चाहिए। वहीं धारीवाल ने कहा कि जो मुझे कहना है मैं तो कहूंगा। बाद में प्रहलाद गुंजल ने माइक से कहा कि पार्टी ने मुझ पर विश्वास जताया है और उसके लिए मैं यही कहना चाहूंगा कि मेरी जान चली जाए लेकिन विश्वास नहीं टूटने दूंगा। यह कहकर प्रहलाद गुंजल मंच छोड़कर चले गए। अब इस घटना के बाद यह तो साफ हो गया है कि कांग्रेस नेता शांति धारीवाल गुंजल के कांग्रेस में आने से कतई खुश नहीं है। अब इस घटनाक्रम को देखकर कांग्रेस की सियासत में हड़कंप सा मच गया है। चर्चाएं पहले से ही थी कि दोनों नेताओं के बीच सियासी पटरी बैठना मुश्किल है। सियासी बाजार में लगाया गया यह कयास आखिर आज सही साबित हुआ। इधर राजनीति के जानकार हैं, वो उनके मायने ये हैं कि क्या वाकई में गुंजल ने कांग्रेस में शामिल होकर कोई गलती तो नहीं कर दी। दूसरी ओर आगामी लोकसभा चुनाव में धारीवाल और गुंजल की गुटबाजी कांग्रेस के लिए कहीं घातक साबित न हो जाए, भारी न पड़ जाए। ऐसे में चर्चा है कि मंच पर हुई गुटबाजी के बाद कहीं चुनाव में बीजेपी के ओम बिरला को इसका फायदा न मिल जाए। माना जा रहा है कि अब इस चुनाव में कोई बड़ा खेल हो सकता है।
इसी बीच अब कोटा में शांति धारीवाल और ओम बिरला की जुगलबंदी की चर्चाएं हैं। दरअसल दोनों की जोड़ी को लंबे अरसे से कोटा में om shanti ki jodi के नाम से जाना जाता है। भले ही बिरला और धारीवाल अलग-अलग पार्टी से जुड़े हों, लेकिन माना जाता है कि कहीं ना कहीं अंदरूनी तौर पर दोनों के रिश्ते अच्छे हैं। दोनों के बीच काफ़ी अच्छी ट्यूनिंग है और ये भी बताया जाता है कि दोनों नेताओं के बीच व्यापारिक संबंध भी हैं। ऐसे में सियासी सवाल उठ रहा है कि, कि धारीवाल अपने प्रबल आलोचक prahlad gunjal, जो कांग्रेस से चुनाव लड़ रहे हैं और वह भी ओम बिरला के सामने, ऐसे में क्या धारीवाल पार्टी का साथ देंगे या अपने जोड़ीदार ओम बिरला को अंदरूनी तौर पर सपोर्ट करेंगे? इसको लेकर जमकर सियासी चर्चाएं तेज हो रही हैं। फिलहाल दीजिए इजाजत जनता दरबार के लिए विजय वर्मा।